आज हम बनाएंगे चना दाल और लाल साग की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। इसे बहुत तरीके से बनाया जाता है, लेकिन इस तरीके से आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आयशा, आप सभी का welcome है cooking with ApS में। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में तेल ऐड कर दिया है, जो चार बड़ा चम्मच है, दो साबुत लाल मिर्च और यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का प्याज शामिल किया है। हमने जो तेल का इस्तेमाल किया है सरसों का तेल है। इस सब्ज़ी को आपको सरसों के तेल में ही बनाना है, तब जाकर ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनती है। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद ही आपको प्याज ऐड करना है। आप देख सकते हैं प्याज के ऊपर कलर आ गया है। अब इसमें दो मीडियम साइज़ का टमाटर ऐड कर दिया है और इसे भी दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। जिस तरीके से मैं बना रही हूँ बस उसी तरीके से आपको इस सब्ज़ी को बनाना है। अगर आप टमाटर नहीं डालना चाहते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। ये सब्ज़ी टमाटर के बगैर भी बहुत ज़्यादा लाजवाब बनती है। तो आप देख सकते हैं टमाटर को अच्छे से हमने फ्राई कर लिया है। अब इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर लेंगे। इसमें हम काफ़ी कम मसाले का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो ये है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर, लाल मिर्च तीखी वाली है एक छोटी चम्मच और नमक पसंद के मुताबिक। नमक हमने बहुत कम इस्तेमाल किया है। अगर हमें बाद में नमक की ज़रूरत पड़ेगी तो हम आगे इस्तेमाल कर लेंगे। हमने नमक का इस्तेमाल कम क्यों किया है ये आपको हम आगे बताएंगे। तो मसाले डालने के बाद धीमी आंच पर हमने इसे भून लिया है। अब इसमें हम चना दाल डालेंगे। तो आधा कप चने दाल को हमने दो घंटे के लिए भिगो दिया था ताकि ये अच्छे से गल जाए। इसे कढ़ाई में अगर बनाने वाले हैं तो चने दाल को अच्छे से आपको भिगो लेना है, तब जाकर ये अच्छे से गलता है। तो इसे डालने के बाद एक मिनट के लिए हम भून लेंगे। इस सब्ज़ी को आप रोटी चावल के साथ खा सकते हैं, लेकिन मेरे घर में इसे चावल के साथ खाना पसंद करते हैं। तो आप लोग भी इस तरीके से बनाकर चावल के साथ ज़रूर खाइए। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसे भून लिया एक मिनट। अब यहाँ पर हमने लाल साग ले लिया है जिसे एकदम बारीक काट लिया है। साथ में हमने डंडी भी काट ली है, जो सॉफ्ट डंडियाँ हैं उसे काट ली है और जो हार्ड है उसे हमने हटा दिया है। तो इसे हम डाल देंगे। और हाँ, साग को अच्छे तरीके से छः से सात बार पानी में धुलना है क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा मिट्टी होती है, तो अच्छे तरीके से हमें साग को धुलना चाहिए। अभी आप देख सकते हैं ये सब्ज़ी दिखने में कितनी ज़्यादा लग रही है, लेकिन डालने के बाद दो मिनट के फ़ौरन बाद ये बहुत थोड़ी हो जाती है। इस वजह से हमने नमक का इस्तेमाल कम किया है। आप चाहें तो बाद में इस पॉइंट पर नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें दो हरी मिर्चें हमने ऐड कर दी है, एकदम बारीक काट लिया था, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इसका कलर आप देख सकते हैं, अगर हम कढ़ाई में बनाते हैं तो कलर इसका रेड ही रहता है और अगर हम कुकर में बनाएंगे ना तो इसका कलर एकदम ग्रीन हो जाता है। मिक्स करने के बाद इसे ढक देंगे और धीमी आंच पर सब्ज़ी गलने तक पका लेंगे। अब इसे चेक कर लेते हैं क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत जल्दी गल जाती है। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी बहुत अच्छे तरीके से गल चुकी है और दाल जो हमने इस्तेमाल की है वो भी अच्छे से गल गई है। तो इसे हम आगे चेक करके दिखाएंगे। कुछ लोग इसे खाना पसंद नहीं करते हैं और कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। तो जो लोग खाना पसंद नहीं करते हैं इस तरीके से बनाकर आप लोग ज़रूर खिलाइए, ये सब्ज़ी उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए दाल आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से गल चुका है। इसी तरीके से आपको तैयार कर लेना है। सब्ज़ी जब अच्छे तरीके से गल जाए तो इसे हम मैश कर लेंगे और इस पॉइंट पर हमने गैस ऑफ कर दिया था मैश करने के बाद। और आप देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी परफेक्ट तरीके से तैयार हो गई है। अगर आपको भी ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद है तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको कैसी लगी। Lal Saag और चने दाल की sabji बनकर रेडी हो चुकी है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।